हेलो फ्रेंड्स वेलकम है आपका मेरे इस यूटूब चैनल वर्टूर गाइड में दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको राजस्तान के खुबसूरत हिल स्टेशनों के बारे में बताऊंगी जहां आप सुकुन भरे पल बिता सकते हैं नवंबर से उत्राखण और इहमाचल के जादातर हिस्सों में ठर्ण पढ़ना शुरू हो जाती है दोस्तो इस मेहने में कई जोगों पर बरबारी भी हो सकती है कभी-कभी ऐसे ठंडे मोसम में यात्रा करना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन भारत में कुछ ऐसी जगे भी है जा नवंबर से यात्रा का सीजन शुरू हो जाता है दोस्तो राजिस्तान उन में से एक जगह है साल के ज़्यादा तर मेहने यहां बहुत गर्म रहते है और भार निकलना बहुती मुश्किल हो जाता है जबकि सर्दियों का मोसम यहां घुमने के लिए बिल्कुल सही रहता है इसलिए अगर आप नवंबर में घुमने का प्लान बना रहे है तो प्लान कर सकते है राजस्तान में घुमने के लिए जयपूर, जैसलमेर, उदयपूर, बिकानेर जैसी कई सारी ब्यूटिफुल प्लेसेस है इसके अलावा कुछ ऐसे हिल स्टेशन भी है जिनके बारे में बहुत कम ही लोग जानते है तो क्यों न इस बार वहां घुमने का प्लान बनाया जाए तो आईए जानते हैं वो कौन-कौन सी प्लेसेस है फर्स जाता है गुरु शिकर हिल स्टेशन राजस्तान के इस गुरु शिकर हिल स्टेशन को गुरु की चोटी के नाम से भी जाना जाता है यहां से आप राजस्तान का खुबसूरत नजारा देख सकते है हिल स्टेशन पर अकेले घुमने का मज़ा अगर लेना चाते है तो आप यहां जा सकते है और अगर आप व्यस्त जिन्दगी से दूर कुछ सुकून के पल बिताना चाते है अगर आप ट्रेकिन के शोकिन है तो आप यहां आकर आनन ले सकते है अगर आप यहां जाते है दोस्तो तो आप यहां 20-30 मंदीर के दर्शन जरूर करें काफी खुबसूरत मंदीर है यह एक्स आता है अचलगड हिल स्टेशन अरावली रेंज में अचलगड पहाडी राजिस्तान के सबसे खुबसूरत हिल स्टेशनों में से एक है जो माउंट आबू से लगबक 11 किलो मिटर दूर है अचलगड हिल स्टेशन हर्याली से गिरा हुआ है यहां आकर आपको प्रक्रती के करीब होने का एक्सास होगा यहां अचलगड कीला भी देखने लायक है दोस्तों अगर आप नेचर लवर्स है तो यहां मौजूद जीलो और वन जीवो को देखने का मोकान आपको मिस नहीं करना चाहिए काफी ब्यूटिफुल नजारा आपको देखने को मिलेगा लास चाता है सजनगर आप राजस्तान की इस जगब पर जाकर अपनी छुट्टियों का शांदार बना सकते है सजनगर पहले सपनी बेमिसाल खुबसूरती के लिए देश भर में काफी फेमस है जिसका निर्मान मेवार राजवंश के माराना सजन सिंग ने करवाया था यहां कई सारी जीले हैं दोस्तों जिसकी खुबसूरती देखने लाया के और इसके अलावा आप इसमें बोटिंग करने का मज़ा भी ले सकते है तो आप लोगों ने देखा होगा कितने ब्यूटिफूल हिलिस्टेशन है दोस्तों राजिस्तान के तो एक बार यहां अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ जरूर विजिट करिए अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करे और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले और बैल आइकन पे क्लिक करे जिससे आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे थैंक्स फॉर पॉचिए